आइए दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग दृष्टि के यूपीपीसीएस टेस्ट नंबर 12 को शुरू करते हैं। अभी तक दोस्तों हम लोग टेस्ट नंबर एक से लेकर टेस्ट नंबर ग्यारह तक कंप्लीट कर चुके हैं, जिसका प्लेलिस्ट डिस्क्रिप्शन में दे दिया गया है। तो चलिए दोस्तों, हम लोग टेस्ट नंबर 12 को कंटिन्यू करते हैं और इसके एक एक प्रश्नों को डिटेल से कवर करते हुए इस वीडियो के माध्यम से इस टेस्ट सीरीज के सभी प्रश्नों को कंप्लीट देखते हैं। आइए बिना देर किए हुए हम लोग सीधे प्रश्नों को शुरू करते हैं। चलिए प्रश्न संख्या पहला देखते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, वह अन्योन्य क्रिया जहां एक जीव बिना किसी लागत या लाभ के दूसरे जीव को हानि पहुंचाता है वह कहलाती है। तो वह क्या कहलाती है? वह असहभोजिता कहलाती है। ठीक है, असहभोजिता यह एक अंतःक्रिया है जहां एक जीव बिना किसी लागत या लाभ के किसी अन्य जीव को नुकसान पहुंचाता है। उदाहरण के रूप में आप देख सकते हैं जैसे भेड़ या मवेशी अपना भोजन घास को बनाते हैं, ये असहभोजिता के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, दूसरा प्रश्न देखते हैं। दूसरा प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा संविधान की एकात्मक विशेषता नहीं है? यहाँ जो एकात्मक विशेषता नहीं है संविधान की उसे बताना है। तो देखिए, अखिल भारतीय सेवाएं, राज्यपाल की नियुक्ति और आपातकालीन प्रावधान, ये सभी संविधान की एकात्मक विशेषता हैं, जबकि कठोर संविधान ये संविधान की एकात्मक विशेषता के अंतर्गत नहीं आती हैं। तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, यहीं पे दोस्तों संविधान संविधान का लचीलापन होता तो वे संविधान की एकात्मक विशेषता के अंतर्गत आती। ठीक है, तो संविधान का एकात्मक विशेषता कौन सा नहीं है? तो कठोर संविधान नहीं है। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या तीन को। तीसरे नंबर का प्रश्न दिया गया है कि अयोध्या शोध संस्थान के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। आइए अयोध्या शोध संस्थान के विषय में इन कथनों को देखते हैं। पहला कथन दिया गया है कि इसकी स्थापना 18 अगस्त 1996 को हुई थी। तो देखिए, अयोध्या शोध संस्थान की स्थापना 18 अगस्त 1986 को हुई थी। ठीक है, छियानवे को नहीं, 1986 को हुई थी, इसलिए पहला कथन ये गलत हो जाएगा। दूसरा कथन दिया गया है कि यह विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के तहत एक स्वायत्त संस्था है। तो देखिए, अयोध्या शोध संस्थान यह संस्कृत विभाग उत्तर प्रदेश सरकार के अधीन एक स्वायत्त संस्था है, न कि विज्ञान और प्रौद्योगिकी विभाग के तहत, इसलिए दूसरा भी कथन गलत हो जाएगा। तीसरा कथन दिया गया है कि इसका उद्देश्य अयोध्या की गौरवशाली संस्कृति और परंपरा के बारे में जागरूकता को बढ़ावा देना है, तो यह बिल्कुल सही है। चौथा कथन है कि यह श्री राम की गाथा को पौराणिक कथाओं से परे ले जाने और विश्व स्तर पर उनकी उपस्थिति स्थापित करने का उद्देश्य रखता है, तो ये भी कथन सही है। तो इसमें पूछ रहा है कौन सा कथन सही है, तो इसमें तीसरा और चौथा कथन सही है, तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या हम लोग चार को देखते हैं, चौथे नंबर प्रश्न को।
चौथा नंबर प्रश्न दिया गया है कि नाइट्रेट्स का वापस गैसी नाइट्रोजन में परिवर्तन क्या कहलाता है? तो नाइट्रेट्स का वापस गैसी नाइट्रोजन ये बी नाइट्रीकरण कहलाता है, ठीक है, बी नाइट्रीकरण कहलाता है। आइए प्रश्न संख्या पाँच देखते हैं। वस्तु एवं सेवा कर अर्थात जीएसटी अधिनियम किस संशोधन द्वारा पेश किया गया था? तो जीएसटी अधिनियम किस संशोधन द्वारा पेश किया गया था? तो संविधान के 101वें संविधान संशोधन अधिनियम के द्वारा पेश किया गया था, ठीक है। जीएसटी की बात करें दोस्तों तो जीएसटी को एक जुलाई एक जुलाई 2017 को लागू किया गया था। भारत में जीएसटी 1 जुलाई 2017 को लागू किया गया था। और जीएसटी कैसा कर है? तो जीएसटी एक अप्रत्यक्ष कर है, ठीक है, अप्रत्यक्ष कर है, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए चलिए प्रश्न संख्या छह देखते हैं। शुष्क और गर्म ग्रीष्म काल के साथ साथ आर्द्र और ठंडी सर्दियां की विशेषताएं हैं। तो किसकी विशेषताएं हैं ये? भूमध्य सागरीय क्षेत्र की विशेषताएं हैं, ठीक है। शुष्क और गर्म ग्रीष्म काल के साथ साथ आर्द्र और ठंडी सर्दियां ये भूमध्य सागरीय क्षेत्र की विशेषताएं हैं। भूमध्य सागरीय क्षेत्र की बात करें तो यह जलवायु महाद्वीप के पश्चिमी भाग में दोनों गोलार्धों में 30 से 40 डिग्री अक्षांश के मध्य सुविकसित हैं, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या सात देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ जो सही सुमेलित नहीं है उसे बताना है। यहाँ पे सिंधु घाटी सभ्यता स्थल और उसके जिले को बताना है। चलिए बड़गांव सिंधु घाटी सभ्यता स्थल ये किस जिले में स्थित है? तो यह सहारनपुर में स्थित है। हुलास की बात करें दोस्तों तो हुलास बागपत में नहीं होगा, हुलास भी सहारनपुर में स्थित है, इसलिए बी वाला ऑप्शन इसका गलत हो जाएगा। वहीं आलमगीरपुर की बात करें तो यह मेरठ में स्थित है, यहाँ मांडी होगा, मंडी नहीं होगा, इसे देख लीजिएगा। मांडी ये मुजफ्फरपुर नगर में स्थित है, ठीक है। तो इसमें पूछ रहा है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, हुलास बागपत में नहीं, ये सहारनपुर में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न संख्या आठ दिया गया है कि जलवायु परिवर्तन से संबंधित अंतर सरकारी पैनल स्थापित किया गया था, तो किसके द्वारा स्थापित किया गया था? तो देखिए यह विश्व मौसम विज्ञान संगठन और संयुक्त राष्ट्र पर्यावरण कार्यक्रम के द्वारा, ठीक है, इन दोनों के द्वारा जलवायु परिवर्तन से संबंधित अंतर सरकारी पैनल स्थापित किया गया था, इसलिए इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या नौ देखते हैं। प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग की अध्यक्षता किसने की थी? तो प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग की बात करें दोस्तों तो प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन उन्नीस सौ छियासठ में हुआ था और सबसे पहले इसकी अध्यक्षता मोरारजी देसाई किए थे, उसके बाद के हनुमंथैया ने किया था। ये दोनों ने प्रथम प्रशासनिक सुधार आयोग की अध्यक्षता किए थे, इसलिए इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, ठीक है। वहीं पे श्री वीरप्पा मोइली की बात करें दोस्तों, श्री वीरप्पा मोइली ये द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग की अध्यक्षता किए थे। द्वितीय प्रशासनिक सुधार आयोग का गठन 2005 में हुआ था, ठीक है, 2005 में इसका गठन हुआ था और इसकी अध्यक्षता श्री वीरप्पा मोइली ने किए थे। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 10 को। दसवें नंबर प्रश्न में दिया गया है सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। यहाँ पे देश और उसके राजधानी को बताना है। यूक्रेन की राजधानी क्या है? तो आप सभी जानते होंगे, यूक्रेन इतना चर्चे चर्चा में है, तो यूक्रेन की राजधानी क्या है? तो कीव है, ठीक है। और नॉर्वे की राजधानी, नॉर्वे की राजधानी ओस्लो है, ठीक है। और चिली की राजधानी क्या होगा? तो चिली की राजधानी सेंटियागो है और नीदरलैंड की राजधानी एम्स्टर्डम है। इसका राइट ऑप्शन देखेंगे तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या ग्यारह नंबर देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से दो सुमेलित हैं? यहाँ पे महाजनपद और उसकी राजधानी दी गई है, इसमें कोई दो सुमेलित हैं उसे देखना है। आइए देखते हैं। सूरसेन की राजधानी मथुरा है, ये बिल्कुल सुमेलित है। वहीं कौशल की राजधानी वत्स नहीं होगा, कौशल की राजधानी श्रावस्ती है, ठीक है। वहीं काशी की राजधानी की बात करें दोस्तों तो काशी की राजधानी श्रावस्ती नहीं होगा, काशी की राजधानी वाराणसी है, ठीक है। वाराणसी काशी की राजधानी है, ठीक। तो दूसरा और तीसरा इसका गलत हो जाएगा। और कुरु ये इंद्रप्रस्थ इसकी राजधानी है, ठीक है। तो पहला और चौथा इसका राइट ऑप्शन है, तो इसका देखेंगे तो इसका बी वाला ऑप्शन सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या बारह को। पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्रों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्र के संदर्भ में यहाँ सही कथन देखना है। आइए देखते हैं। पहला कथन दिया गया है, यह पर्यावरण अधिनियम वर्ष 1986 के तहत अधिसूचित है, तो ये बिल्कुल सही है। पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्र ये पर्यावरण अधिनियम 1986 के तहत अधिसूचित है, ठीक है। वहीं दूसरा कथन दिया गया है कि संरक्षित क्षेत्र के आसपास ESZ अर्थात इको सेंसिटिव जोन की चौड़ाई 12 किलोमीटर तक जा सकती है, तो यह कथन गलत हो जाएगा। क्यों गलत हो जाएगा? क्योंकि संरक्षित क्षेत्र के आसपास पारिस्थितिकी संवेदनशील क्षेत्रों की चौड़ाई 12 किलोमीटर नहीं 10 किलोमीटर तक जा सकती है, ठीक है। इसलिए दूसरा वाला कथन गलत हो जाएगा। तो इसमें पूछा है कौन सा कथन सही है, तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, केवल कथन एक सही है, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या तेरह देखते हैं। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अंतर्राज्यीय जल परिषद की स्थापना से संबंधित है? तो कौन सा अनुच्छेद है जो अंतर्राज्यीय जल परिषद की स्थापना संबंधित है? तो यह अनुच्छेद दो है, ठीक है। अनुच्छेद दो के तहत अंतर्राज्यीय जल परिषद की स्थापना से संबंधित है, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या चौदह देखते हैं।
निम्नलिखित में से कौन ठंडी महासागरीय धारा है? तो ठंडी महासागरीय धारा की बात करें दोस्तों तो यह कनारी है, कनारी ठंडी महासागरीय धारा है, जबकि गल्फ स्ट्रीम, क्यूरोसियो और अगुलहास ये सभी गर्म महासागरीय धारा हैं। ठीक है, प्रश्न संख्या पंद्रह देखते हैं। आगरा शहर की स्थापना किसने की थी? तो आगरा शहर की स्थापना सिकंदर लोदी ने की थी। ठीक है, सिकंदर लोदी ने आगरा शहर की स्थापना 1504 में की थी। ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या सोलह को। निम्नलिखित में से कौन सी आक्रामक विदेशी प्रजाति हैं? आक्रामक विदेशी प्रजाति की बात करें तो कांग्रेस घास, नील पर्च और जलकुंभी ये सभी आक्रामक विदेशी प्रजाति हैं, इसलिए इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उपरोक्त सभी। ठीक है, कांग्रेस घास की बात करें दोस्तों तो कांग्रेस घास यह एक उष्णकटिबंधीय अमेरिकी खरपतवार है। वहीं नील पर्च की बात करें तो नील पर्च यह विदेशी शिकारी मछली है और जलकुंभी ये झीलों झीलों और नदियों के किनारों को बंद कर देती हैं। ठीक है, ये सभी आक्रामक विदेशी प्रजातियां हैं। ठीक है, इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न संख्या सत्रह देखते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। यहाँ पे महत्वपूर्ण निर्णय और उसके समय को बताना है। आइए इसे मैच कराते हैं। मेनका गांधी बनाम भारत संघ का निर्णय कब आया था? तो 1978 में। ठीक है, और वहीं विशाखा विशाखा बनाम राजस्थान का निर्णय, इसका निर्णय उन्नीस सौ सत्तानवे को आया था। ठीक है, और लिली थॉमस बनाम भारत संघ, इनका निर्णय 2013 को आया था और के एस पुट्टू स्वामी बनाम भारत संघ का निर्णय 2017 में आया था। तो इनके क्रम को देखेंगे तो इनका सही क्रम सी वाला हो जाएगा। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या अठारह देखते हैं। प्रश्न संख्या अठारह दिया गया है, कील नहर किन दो समुद्रों को जोड़ती है? तो कील नहर ये उत्तरी सागर और बाल्टिक सागर को जोड़ती है। ठीक है, उन्नीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा निर्भया कोष के बारे में सही है? निर्भया कोष के बारे में सही देखना है तो यह एक गैर व्यपगत निधि है। निर्भया कोष यह एक गैर व्यपगत निधि है, ये बिल्कुल सही है, तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है, निर्भया कोष के विषय में बात किया जाए दोस्तों, निर्भया कोष ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय का एक नोडल एजेंसी है। ठीक है, और इसमें कुछ पहलों के लिए सभी राज्यों के लिए फंडिंग पैटर्न साठ अनुपाते चालीस है। ठीक है, यहाँ पे केंद्र शासित प्रदेश जोड़ा गया है तो केंद्र शासित प्रदेश इसमें शामिल नहीं है। इसमें केवल सभी राज्यों के लिए फंडिंग पैटर्न चालीस अनुपाते साठ अनुपाते चालीस है। ठीक है, और ये महिला एवं बाल विकास मंत्रालय के अधीन एक नोडल एजेंसी है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या बीस को। प्रश्न संख्या बीस की बात करें तो सूची एक को सूची दो सुमेलित करना है, यहाँ पे प्रजातियां और उसके संकेत को बताना है। ठीक है, स्टोन फ्लाई, स्टोन फ्लाई का संकेत क्या है? ऑक्सीजन को इंगित करता है, ठीक है। स्टोन फ्लाई ये ऑक्सीजन को इंगित करता है। वहीं काई ये अम्लीय मृदा को, और ग्रीजवुड ये लवणीय मृदा को संकेतित करता है, इंगित करता है। लाइकेन ये सल्फर डाइऑक्साइड को, ठीक है। इसके क्रम को देखेंगे तो इसका राइट आंसर ए सही हो जाएगा, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या 21 देखते हैं। 21 नंबर प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से राष्ट्रपति की शक्तियों के संबंध में कौन सा कथन सही है? पहला कथन दिया गया है उनकी पूर्व अनुमति के बिना के संसद में कोई विधेयक प्रस्तुत नहीं किया जा सकता, तो यह कथन गलत हो जाएगा। देखिए, राष्ट्रपति के संबंधित विधेयक अनुमति की बात करें दोस्तों तो केवल धन विधेयक संसद में उनकी पूर्व संस्तुति से ही प्रस्तुत किया जा सकता है, ठीक है। तो इसलिए पहला कथन गलत है। वहीं दूसरा कथन दिया गया है कि वह मृत्युदंड में क्षमादान कर सकते हैं, लेकिन वह कोर्ट मार्शल द्वारा दोषी ठहराए व्यक्ति को क्षमा नहीं दे सकते हैं, तो ये भी कथन गलत हो जाएगा। क्यों? क्योंकि राष्ट्रपति वे मृत्युदंड में क्षमादान कर सकते हैं, साथ ही में वे कोर्ट मार्शल द्वारा दोषी ठहराए गए व्यक्ति को भी क्षमा कर सकते हैं। यहाँ पे दिया गया है नहीं दे सकते हैं, तो इसलिए ये कथन गलत हो जा रहा है, ठीक है। कोर्ट मार्शल द्वारा दोषी ठहराए गए व्यक्ति को भी राष्ट्रपति क्षमा कर सकते हैं, ठीक है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, न तो एक न ही दो कथन सही है, ठीक। आइए प्रश्न संख्या 22 देखते हैं। परमादेश रिट का अर्थ है, परमादेश रिट का अर्थ होता है हम आज्ञा देते हैं, ठीक है। रिट की बात करें दोस्तों तो सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 32 के तहत और हाई कोर्ट अनुच्छेद 226 के तहत निम्न प्रकार की रिटें जारी करता है। कौन कौन सी रिट? तो देखिए, बंदी प्रत्यक्षीकरण जारी करता है, जो शरीर सहित पेश करना इसका अर्थ होता है, ठीक है। बंदी प्रत्यक्षीकरण का अर्थ होता है शरीर सहित पेश करना। वहीं दूसरा रिट होता है परमादेश, जिसका अर्थ होता है हम आज्ञा देते हैं, जो इसमें प्रश्न में पूछा गया है। वहीं तीसरा रिट की बात करें, तीसरा रिट होता है प्रतिषेध। प्रतिषेध का अर्थ होता है वर्जित करना, ठीक है, वर्जित करना प्रतिषेध का अर्थ होता है। और चौथा रिट होता है उत्प्रेषण, ठीक है। उत्प्रेषण का अर्थ होता है कि प्रमाणित होना या सूचित होना, ठीक है। और पांचवा रिट होता है बंदी अधिकार परीक्षा होता है, जिसका अर्थ होता है कि किस अधिकार से, ठीक है, किस अधिकार से इसका अर्थ होता है अधिकार परीक्षा का, ठीक है। तो पहला रेट बंदी प्रत्यक्षीकरण, दूसरा रेट परमादेश, तीसरा है प्रतिषेध और चौथा है उत्प्रेषण, पांचवा है अधिकार परीक्षा। ये पांच प्रकार की रिट सुप्रीम कोर्ट अनुच्छेद 32 के तहत और हाई कोर्ट अनुच्छेद 226 के तहत जारी करता है, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या 23 देखते हैं।
तेईस नंबर प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से किसने कार्बन बॉर्डर टैक्स प्रस्तावित किया है? तो कार्बन बॉर्डर टैक्स की बात करें तो यह यूरोपीय संघ द्वारा प्रस्तावित किया गया है, ठीक है। यूरोपीय संघ द्वारा प्रस्तावित किया गया यह एक ऐसा शुल्क है जो सरकार देश के अंदर किसी भी कंपनी पर जो लगाती है, ऐसी कंपनियों पर यह टैक्स लगाती है जो कंपनियां जीवाश्म ईंधन जलाती हैं, ठीक है। तो कार्बन बॉर्डर टैक्स किसके द्वारा प्रस्तावित किया गया है? तो यूरोपीय संघ के द्वारा, ठीक। आइए प्रश्न संख्या 24 देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा एक सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पे जो सही सुमेलित नहीं है उसे बताना है। यहाँ जीवमंडल और उसके राज्य को देखना है। आइए देखते हैं। देबांग देभा देहांग देबांग जीवमंडल रिजर्व ये किस राज्य में स्थित है? तो यह अरुणाचल प्रदेश में स्थित है, ये बिल्कुल सुमेलित है। वहीं सिमलीपाल राजस्थान में नहीं होगा, सिमलीपाल ओडिशा में स्थित है, ठीक है, इसलिए बी वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। और शेषाचलम जीवमंडल रिजर्व ये आंध्र प्रदेश में स्थित है और नोकरेक ये मेघालय में स्थित है, ठीक है। तो इसमें पूछा है कौन सा सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, सिमलीपाल ओडिशा में स्थित है, न कि राजस्थान में, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या 25 देखते हैं। प्रधानमंत्री को प्राइम प्राइमस हंटर पारेस किसने कहा था? तो प्रधानमंत्री को प्राइमस हंटर पारेख किसने कहा था? तो लॉर्ड मार्ले ने कहा था, ठीक है। इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आइए प्रश्न संख्या 26 देखते हैं। 26 नंबर प्रश्न दिया गया है कि महायान बौद्ध धर्म के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? महायान बौद्ध धर्म, देखिए बौद्ध धर्म की बात करें दोस्तों, बौद्ध धर्म महायान और हीनयान नामक दो संप्रदायों में विभाजित था, ठीक है। यहाँ पे महायान धर्म के विषय में बताना है। महायान की बात करें तो यह बुद्ध की मूर्ति पूजा में विश्वास करते थे, तो बिल्कुल सही है। और ध्यान महायान बौद्ध धर्म के जैन संप्रदाय की सबसे विशिष्ट विशेषता है, तो ये भी कथन सही है। इसका दोनों कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या 27 देखते हैं, 27 नंबर प्रश्न। डिजिटल कॉमर्स के लिए ओपन नेटवर्क स्थापित किया गया है, तो किसके द्वारा डिजिटल कॉमर्स के लिए ओपन नेटवर्क स्थापित किया गया है? तो यह उद्योग और आंतरिक व्यापार संवर्धन विभाग के द्वारा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। देवराय, देवरहाटी और देवगुड़ी महत्वपूर्ण पवित्र उपवन हैं, तो ये कहाँ के पवित्र उपवन हैं? ये महाराष्ट्र के हैं, ठीक है। देवराय, देवरहाट, देवरहाटी और देवगुड़ी ये पवित्र उपवन महाराष्ट्र के हैं, ठीक। आइए प्रश्न संख्या 29 देखते हैं। मंत्रिपरिषद की सलाह को राष्ट्रपति के लिए कौन सा अनुच्छेद बाध्यकारी बनाता है? तो बताइए मंत्रिपरिषद की सलाह को राष्ट्रपति के लिए कौन सा अनुच्छेद बाध्यकारी बनाता है? तो यह अनुच्छेद 74, ठीक है, आर्टिकल 24 राष्ट्रपति को सहायता और सलाह देने के लिए प्रधानमंत्री के साथ एक मंत्रिपरिषद होगी, ठीक है। वहीं अनुच्छेद 73 की बात करें, आर्टिकल 73 की बात करें दोस्तों, तो आर्टिकल 73 में संघ की कार्यपालिका शक्ति का विस्तार है। वहीं आर्टिकल 74 की बात करें, 75 की बात करें तो 75 में मंत्रियों के बारे में अन्य उपबंध है, ठीक है। और 76 आप सभी जानते होंगे, आर्टिकल 76 में भारत का महान्यायवादी है, ठीक। आइए प्रश्न संख्या 30 देखते हैं, 30 नंबर प्रश्न को। निम्नलिखित राजवंशों पर विचार कीजिए और उन्हें उनके शासन के कालानुक्रम क्रम में व्यवस्थित कीजिए। आइए इसे देखते हैं। हर्यक वंश की बात करें दोस्तों, तो हर्यक, हर्यक वंश का शासनकाल 544 से लेकर 544 से पाँच, चार सौ बारह ईसा पूर्व तक चला था हर्यक वंश का शासनकाल। वहीं शिशुनाग वंश के शासनकाल की बात करें तो 413 से तीन सौ चौरानवे ईसा पूर्व तक। नंद वंश की बात करें, नंद वंश का शासनकाल 345 से 321 ईसा पूर्व तक और मौर्य वंश का शासनकाल 321 से लेकर एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक, ठीक, एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक। तो इनका सभी क्रम सुमेलित हैं, क्रम में ये सभी हैं, तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। नंद हर्यक वंश का शासनकाल 544 से 412 ईसा पूर्व तक था। वहीं शिशुनाग वंश का शासनकाल 413 से तीन सौ चौरानवे तक था और नंद वंश का शासनकाल 345 से 321 तक और लास्ट में मौर्य वंश का शासन 321 से एक सौ पचासी ईसा पूर्व तक था, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या 31 देखते हैं। अर्थव्यवस्था की स्थिति रिपोर्ट जारी की गई है, तो अर्थव्यवस्था की स्थिति रिपोर्ट किसके द्वारा जारी की गई है? तो यह भारतीय रिजर्व बैंक के द्वारा जारी की गई है, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या 32 देखते हैं। 32 नंबर प्रश्न दिया गया है, लुप्त प्राय प्रजातियों के अंतर्राष्ट्रीय व्यापार पर अभिसमय के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आइए देखते हैं। पहला कथन दिया गया है, इसे वाशिंगटन अभिसमय के नाम से भी जाना जाता है, तो बिल्कुल सही है। लुप्त प्राय प्रजातियों के अंतर्राज्यीय व्यापार और अभिसमय को इसे वाशिंगटन अभिसमय के नाम से भी जाना जाता है। वहीं दूसरा कथन दिया गया है कि प्रत्येक संरक्षित प्रजाति या जनसंख्या को 5 सूचियों में, में से एक में शामिल किया जाता है और जिसे परिशिष्ट कहा जाता है, तो ये कथन गलत हो जाएगा। यहाँ पे देखिए 5 सूचियाँ नहीं होगा, यहाँ पे 3 सूचियाँ होगा, 3 सूचियाँ, ठीक है। प्रत्येक संरक्षित प्रजाति या जनसंख्या के 3 सूचियों में से एक में शामिल किया जाता है जिसे परिशिष्ट कहा जाता है, इसलिए दूसरा कथन गलत हो जाएगा, ठीक है। इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, केवल एक कथन सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, प्रश्न संख्या 33 को।
थर्टी थ्री प्रश्न दिया गया है, निम्नलिखित में से कौन शहरी सरकार का एक प्रकार है? शहरी सरकार के प्रकार को देखेंगे तो इसमें देखिए छावनी बोर्ड, टाउनशिप और पोर्ट ट्रस्ट उपयुक्त सभी सरकार शहरी सरकार का एक प्रकार है, ठीक है, इसलिए इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आइए प्रश्न संख्या थर्टी फोर देखते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। यहाँ पे बौद्ध परिषद और उसके अध्यक्ष को बताना है। तो प्रथम बौद्ध परिषद की अध्यक्षता किसने की थी? तो प्रथम बौद्ध परिषद की अध्यक्षता महाकश्यप ने की थी। द्वितीय बौद्ध की बात करें तो सब काम सब कामी ने, और तृतीय बौद्ध परिषद की अध्यक्षता मोगलीपुत्र तिस्स ने की थी, और चौथी बौद्ध परिषद की अध्यक्षता वसुमित्र ने की थी। ये सभी सुमेलित हैं, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न संख्या थर्टी फाइव देखते हैं। थर्टी फाइव नंबर प्रश्न दिया गया है, विजय दिवस मनाया जाता है। तो विजय दिवस कब मनाया जाता है? तो यह सोलह दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है, विजय दिवस सोलह दिसंबर को मनाया जाता है। आइए प्रश्न संख्या थर्टी सिक्स देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से दो सही सुमेलित हैं? यहाँ पे अभिसमय से संबंधित, अभिसमय और उससे संबंधित बताना है। आइए देखते हैं। अभिसमय अर्थात खतरनाक अपशिष्ट प्रबंधन के लिए अंतर्राष्ट्रीय अभिसमय और उससे संबंधित देखना है। तो आइए देखते हैं। लंदन की बात करें दोस्तों, समुद्री प्रदूषण, ठीक है, लंदन समुद्री प्रदूषण की रोकथाम पर सम्मेलन था, तो ये बिल्कुल सही सुमेलित हैं। वहीं रॉटरडैम ये वनस्पतियों और जीवों का अवैध, इससे नहीं संबंधित है। रॉटरडैम जो है, रॉटरडैम की बात करें तो ये रसायन और कीटनाशकों के लिए पूर्व सूचित सहमति पर एक सम्मेलन था, ठीक है, इसलिए दूसरा कथन गलत है। तीसरा है स्टॉकहोम, ये अनवरत जैविक प्रदूषक, स्टॉकहोम अनवरत जैविक प्रदूषण सम्मेलन संबंधित है, तो ये बिल्कुल सही सम्मिलित है। चौथा है बेसल, बेसल सम्मेलन ग्रीन हाउस गैस से नहीं संबंधित है। बेसल सम्मेलन यह खतरनाक कचरे और उनके निपटान को सीमा पार आंदोलन के नियंत्रण पर सम्मेलन है, ठीक है, इसलिए चौथा भी गलत है। तो इसमें पहला और तीसरा सही है, तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या थर्टी सेवन देखते हैं। संघ लोक सेवा आयोग के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? आइए यहाँ यूपीएससी के संदर्भ में सही कथन बताना है। पहला कथन दिया गया है कि यूपीएससी के अध्यक्ष या सदस्य को संविधान से उल्लिखित आधार पर ही पद से हटाया जा सकता है, तो बिल्कुल सही है। संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष या सदस्य को संविधान में उल्लिखित आधार पर ही पद से हटाया जा सकता है। दूसरा कथन दिया गया है कि यूपीएससी के सदस्य राज्य सरकार के साथ भविष्य के रोजगार के लिए पात्र हैं, तो यह कथन गलत हो जाएगा। ध्यान दीजिएगा यह कथन क्यों गलत है। तो देखिए, यूपीएससी का एक सदस्य कार्यकाल छोड़ने पर यूपीएससी या राज्य लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष के नियुक्ति के लिए पात्र है, लेकिन भारत सरकार या किसी राज्य में किसी अन्य रोजगार के लिए नहीं, ठीक है, इसलिए दूसरा कथन गलत हो जाएगा। इसका राइट ऑप्शन ए सही होगा, केवल कथन एक सही है, ठीक है।
कथन एक सही है। आइए प्रश्न संख्या 38 देखते हैं। निम्नलिखित युग्मों पर विचार कीजिए और उन्हें कालानुक्रम क्रम में व्यवस्थित कीजिए। यहाँ पे युद्ध दिए गए हैं, उन्हें व्यवस्थित करना है। आइए देखते हैं। चंदावर के युद्ध की बात करें तो चंदावर का युद्ध ग्यारह सौ चौरानवे में, चंदावर का युद्ध कब हुआ था? तो ग्यारह सौ चौरानवे में। और सामूगढ़ का युद्ध की बात करें, सामूगढ़ का युद्ध सोलह सौ अट्ठावन में। वहीं हाइड स्पेस का युद्ध की बात करें तो हाइड स्पेस का युद्ध ये तीन सौ छब्बीस ईसा पूर्व में और दसराज ये दसराज का युद्ध ये चौदह सौ ईसा पूर्व में हुआ था, ठीक है। चौदह सौ ईसा पूर्व में दसराज का युद्ध हुआ था। तो इनके क्रम को देखेंगे दोस्तों तो इनका क्रम सबसे पहले चौथा नंबर आ जाएगा, फिर उसके बाद तीसरा, फिर पहला और दूसरा आएगा। इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या थर्टी नाइन। नवीनतम विमानन सुरक्षा रैंकिंग के अनुसार भारत की रैंक क्या है? तो नवीनतम विमानन सुरक्षा रैंकिंग के अनुसार भारत की रैंक 48 है, अड़तालीसवीं रैंक है, ठीक है। वहीं भारत 2018 में 102वें स्थान पे था, ठीक है। भारत 2018 में 102वें स्थान पे था, जो 2022 में अड़तालीसवें स्थान पर आ गया है, ठीक है। वहीं पे नवीनतम विमानन सुरक्षा रैंकिंग में शीर्ष स्थान की बात करें दोस्तों, शीर्ष स्थान सिंगापुर का है, ठीक है। सिंगापुर का इसमें शीर्ष स्थान है। चलिए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 41। निम्नलिखित नहीं, पहले 40 देखते हैं हम लोग। वर्ष 2001 में क्योटो प्रोटोकॉल के तहत निम्नलिखित में से किसकी स्थापना की गई थी? तो वर्ष 2001 में क्योटो प्रोटोकॉल के तहत किसकी स्थापना की गई थी? तो अनुकूल अनुकूलन निधि की स्थापना की गई थी, ठीक है। वर्ष 2001 में क्योटो प्रोटोकॉल के तहत अनुकूलन निधि की स्थापना की गई थी। वहीं हरित जलवायु कोष की स्थापना, इसकी स्थापना 2015 में की गई थी। कब? तो 2015 में। और वैश्विक पर्यावरण कोष की बात करें तो वैश्विक पर्यावरण कोष की स्थापना उन्नीस सौ बानवे को की गई थी, ठीक है। चलिए अब हम लोग 41 नंबर प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा संवैधानिक निकाय है? तो संवैधानिक निकाय की बात करें तो राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ये संवैधानिक निकाय आयोग है, जबकि राष्ट्रीय महिला आयोग, राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग और राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग ये सभी वैधानिक वैधानिक निकाय हैं, ठीक है। देखिए महिला आयोग और राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग कैसे संवैधानिक निकाय है? तो देखिए राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग इस अर्थ में एक संवैधानिक निकाय है कि यह सीधे संविधान के अनुच्छेद 338 द्वारा स्थापित किया गया है, ठीक है। जबकि दूसरी ओर अन्य राष्ट्रीय आयोग जैसे राष्ट्रीय महिला आयोग, इसकी राष्ट्रीय महिला आयोग उन्नीस सौ बानवे में, माफ करिए, उन्नीस सौ बानवे में सही है। राष्ट्रीय महिला आयोग का गठन उन्नीस सौ बानवे में। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की बात करें तो इसकी, इसका गठन उन्नीस सौ तिरानवे में। और राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग की बात करें तो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग का भी गठन उन्नीस सौ तिरानवे में हुआ था। ठीक है, ये वैधानिक है निकाय इस अर्थ में कि वे संसद के अधिनियमों द्वारा स्थापित किए गए हैं। ठीक है, ये सभी आयोग संसद के अधिनियमों द्वारा स्थापित किए गए हैं, इसलिए ये संवैधानिक निकाय के अंतर्गत नहीं आते हैं। जबकि राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग ये संविधान के सीधे अनुच्छेद 338 के तहत स्थापित किया गया है, इसलिए यह संवैधानिक निकाय है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो सत्यमेव जयते शब्द ये मुंडको उपनिषद से लिया गया है। ठीक है, सत्यमेव जयते शब्द की बात करें दोस्तों तो 26 जनवरी 26 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रीय आदर्श वाक्य के रूप में अपनाया गया है। सत्यमेव जयते को 26 जनवरी 1950 को भारत के राष्ट्रीय आदर्श वाक्य के रूप में इसे अपनाया गया है। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिया गया है? तो ये मुंडको उपनिषद से लिया गया है। चलिए प्रश्न संख्या 43 देखते हैं। दिसंबर 2022 में निम्नलिखित में से किसने नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो किसने नेपाल के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो पुष्प कमल दहन ने। ठीक है, नेपाल के नए प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहन बने हैं। चलिए अगला देखते हैं। साइलेंट वैली आंदोलन के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? साइलेंट वैली आंदोलन के विषय में देखेंगे तो इसकी शुरुआत केरल के सदाबहार वर्षा वन की रक्षा के लिए शुरू हुई थी। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आइए प्रश्न संख्या 45 देखते हैं। भारतीय संविधान के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। आइए देखते हैं। पहला कथन दिया गया है कि भारत का महान्यायाधीश देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है, तो बिल्कुल सही है। भारतीय संविधान के अनुच्छेद छिहत्तर के तहत, किसके तहत? अनुच्छेद छिहत्तर के तहत भारत का महान्यायाधीश देश का सर्वोच्च विधि अधिकारी होता है। ठीक है, वह नीति आयोग न तो संवैधानिक निकाय है और न ही वैधानिक निकाय, तो ये भी कथन सही है। मानवाधिकार आयोग के तीन सदस्य और एक अध्यक्ष होते हैं, तो क्या यह सही है? देखिए मानवाधिकार आयोग के पांच सदस्य होते हैं, तीन सदस्य नहीं, पांच सदस्य होते हैं। ठीक है, और एक अध्यक्ष, इसलिए तीसरा कथन गलत हो जाएगा। और संस्थानम समिति, संस्थानम समिति के केंद्रीय सूचना आयोग की स्थापना की सिफारिश की थी, तो देखिए संस्थानम समिति ने केंद्रीय सूचना आयोग की नहीं, केंद्रीय सतर्कता आयोग की स्थापना करने की सिफारिश दी थी। ठीक है, केंद्रीय सतर्कता आयोग जो केंद्र सरकार में भ्रष्टाचार को रोकने के लिए प्रमुख एजेंसी है, उसकी सिफारिश संस्थानन समिति ने की थी, न कि सूचना आयोग की, इसलिए चौथा भी कथन इसका गलत है। तो इसमें सही कथन देखना है तो पहला और दूसरा सही, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या 46 देखते हैं।
विशिष्टाद्वैत सिद्धांत के संस्थापक कौन थे? तो विशिष्टाद्वैत सिद्धांत के संस्थापक रामानुजाचार्य थे, ठीक है। होर्मुज जलमग्न स्थित है, तो कहाँ पे स्थित है ये? फारस की खाड़ी के मुहाने पर, ठीक है। होर्मुज जल डमरूमध्य ये फारस की खाड़ी के मुहाने पर स्थित है, ठीक है। चलिए 48 नंबर प्रश्न देखते हैं। एक ही खेत में दो या दो से अधिक फसलों को उगाना फसली पहली फसल के विकास के बाद दूसरा फसल के रोपण को कहा जाता है। तो एक ही खेत में दो या दो से अधिक फसलों को उगाना पहली फसल के विकास के बाद दूसरा फसल के रोपण को क्या कहा जाता है? तो इसे रिले क्रॉप्ड कहा जाता है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। व्हिसल ब्लोअर संरक्षण अधिनियम 2014 के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? सबसे पहले तो आप सभी जान लीजिए, व्हिसल व्हिसल ब्लोअर संरक्षण अधिनियम ये भ्रष्टाचार का पर्दाफाश करने वाले लोगों को दिया जाने वाला शब्द है, ठीक है। और यह विशेष सुरक्षा समूह पर लागू नहीं होता है। यह कथन गलत हो जाएगा कि यह विशेष सुरक्षा पर लागू नहीं होता है। वहीं दूसरा कथन है कि प्रकटीकरण केवल लिखित रूप में किया जा सकता है। तो देखिए व्हिसल ब्लोअर संरक्षण अधिनियम इसकी प्रकटीकरण लिखित के साथ साथ ईमेल के द्वारा भी किया जा सकता है, न कि केवल लिखित के द्वारा, इसलिए दूसरा भी कथन गलत है। इसका दोनों कथन गलत है। इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, न तो एक और न ही दो कथन सही है। चलिए प्रश्न संख्या 50 देखते हैं। मौर्य मौर्य राजा बिंदुसार किस संप्रदाय या धर्म के अनुयायी थे? तो मौर्य राजा बिंदुसार ये आजीवक संप्रदाय के अनुयायी थे, ठीक है। निम्नलिखित में से किसने वर्ष 2022 को अभूतपूर्व भूखमरी का वर्ष कहा है? तो यह संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम ने, ठीक है, संयुक्त राष्ट्र विश्व खाद्य कार्यक्रम ने वर्ष 2022 को अभूतपूर्व भूखमरी का वर्ष कहा है, ठीक है। Green rating for integrated habitat assessment विकसित किया गया था, तो किसके द्वारा green rating for aggregated integrated habitat assessment विकसित किया गया था? तो ये ऊर्जा और संसाधन संस्थान के द्वारा, ठीक है, ऊर्जा और संसाधन संस्थान के द्वारा green rating for integrated habitat assessment विकसित किया गया था। सबसे पहले लोकपाल की संस्था किस देश में बनाई गई थी? तो किसमें सबसे पहले लोकपाल की संस्था बनाई गई थी? तो स्वीडन में, ठीक है, स्वीडन में सबसे पहले लोकपाल की संस्था बनाई गई थी। 54 नंबर देखते हैं। सम्राट अकबर के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन है कि उन्होंने हिंदुओं पर लगे जजिया कर को समाप्त कर दिया था, तो बिल्कुल सही है, सम्राट अशोक ने हिंदुओं पर लगे जजिया कर को समाप्त कर दिया था। वहीं दूसरा कथन है कि उन्होंने धार्मिक चर्चाओं के लिए इबादत खाना की स्थापना की थी, तो ये भी कथन सही है। इसका दोनों कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। प्रश्न संख्या 55 है, star striving for clean air air pollution and public health in South Asia शीर्षक वाली रिपोर्ट जारी की गई। तो किसके द्वारा यह जारी की गई है? तो विश्व बैंक के द्वारा। विश्व बैंक के द्वारा striving for clean air, air pollution and public health in South Asia शीर्षक वाली रिपोर्ट जारी की गई है। ठीक है, 56 नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से केल्प वन किस बायोम का उदाहरण है? तो केल्प वन ये समुद्री बायोम का उदाहरण है। ठीक है, निम्नलिखित में से किस संशोधन ने सरकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा दिया था? तो यह संविधान संशोधन, सत्तानवा संविधान संशोधन के द्वारा सरकारी समितियों को वैधानिक दर्जा दिया गया था। सत्तानवा संविधान संशोधन वर्ष 2011 में किया गया था। इसमें सरकारी सहकारी समितियों को संवैधानिक दर्जा प्रदान किया गया था। ठीक है, आइए सूची एक को सूची दो से सुमेलित करिए। यहाँ पे यहाँ पे राजवंश और उसकी राजधानी को मैच कराना है। पल्लव राजवंश की राजधानी क्या थी? तो कांची थी। पल्लव राजवंश की राजधानी कांची थी। चालुक्य राजवंश की राजधानी बादामी थी और चंदेल राजवंश की राजधानी खजुराहो थी और काकतीय राजवंश की राजधानी वारंगल थी। ठीक, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न संख्या 59 देखते हैं। मीथेन के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। मीथेन, मीथेन की बात करें तो सबसे पहले मीथेन के विषय में देख लीजिए। यह सबसे सरल हाइड्रोकार्बन है और यह ज्वलनशील है और दुनिया भर में ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है। ठीक है, तो आइए ईंधन के बारे में देखते हैं। इसमें एक कार्बन परमाणु और पांच हाइड्रोजन परमाणु होते हैं। तो देखिए ईंधन में एक कार्बन परमाणु और पांच नहीं, यहाँ पे चार हाइड्रोकार्बन होते हैं। कितने? तो चार। ठीक है, इसलिए पहला कथन इसका गलत हो जाएगा। यह एक शक्तिशाली ग्रीन हाउस गैस है, तो यह बिल्कुल सही है। और यह अपने जीवन काल के पहले बीस वर्षों के वर्षों में कार्बन डाइऑक्साइड की तापक शक्ति से 80 गुना अधिक है, तो ये भी कथन सही है। और यह क्षोभ मंडली ओजोन के उत्सर्जन उत्पादन को हतोत्साहित करता है। तो देखिए मीथेन क्षोभ मंडली ओजोन के उत्पादन को हतोत्साहित नहीं करता, ये बढ़ावा देता है। ठीक है, इसलिए चौथा कथन गलत हो जाएगा। इसमें बताना है कौन सा सही कथन है, तो दूसरा और तीसरा सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या सिक्सटी देखते हैं, साठ नंबर प्रश्न को। निम्नलिखित में से किसने पारिस्थितिक तंत्र और जैव विविधता के अर्थशास्त्र का अध्ययन किया? तो किसने पारिस्थितिक तंत्र और जैव विविधता के अर्थशास्त्र का अध्ययन किया है? तो पवन सुखदेव ने। ठीक है, पवन सुखदेव ने पारिस्थितिक तंत्र और जैव विविधता के अर्थशास्त्र का अध्ययन किया है। निम्नलिखित में से कौन सी शास्त्रीय भाषा नहीं है? तो देखिए इसमें शास्त्रीय भाषा कौन सी नहीं है? तो उर्दू, उर्दू शास्त्रीय भाषा नहीं है। भारत में शास्त्रीय भाषाओं की बात करें दोस्तों तो ऐसे छह भारतीय भाषाएं हैं जिन्हें भारत में शास्त्रीय भाषा, शास्त्रीय का दर्जा प्राप्त है। ये कौन कौन से हैं? तीन आप यहीं देख सकते हैं, तमिल, तेलुगु और संस्कृत, और तीन कन्नड़, मलयालम और ओडिया। ठीक है, ओडिया, ये छह भारतीय भाषाएं भारत में शास्त्रीय का दर्जा प्राप्त है इन छह को। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं।
विजयनगर साम्राज्य के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। आइए देखते हैं विजयनगर साम्राज्य के विषय में। यह पांच अलग अलग राजवंशों द्वारा शासित था, तो ये पांच अलग अलग नहीं, चार अलग अलग राजवंशों द्वारा शासित था, इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। इसकी स्थापना हरिहर और बुक्का ने की थी, तो बिल्कुल सही है, विजयनगर साम्राज्य की स्थापना हरिहर और बुक्का ने की थी। कृष्णदेव राय तुलु वंश के थे, तो ये भी कथन सही है। कृष्णदेव राय तुलु वंश के थे और दक्षिण भारत के सम्राटों में सबसे महान सम्राट थे, ठीक है। तालीकोटा का युद्ध 1585 में लड़ा गया था, तो यह कथन गलत हो जाएगा। तालीकोटा का युद्ध 1565 में लड़ा गया था, न कि 1585 में, ठीक, इसलिए चौथा भी कथन गलत हो जाएगा। तो इसमें सही कथन देखना है तो दूसरा तीसरा कथन सही, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। चलिए प्रश्न संख्या 63 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा जैविक विविधता पर अभिसमय के बारे में सही नहीं है? जैविक विविधता पर अभिसमय के बारे में कौन सा सही नहीं है, इसे बताना है। तो देखिए, यह कानूनी रूप से बाध्यकारी नहीं है, तो ये कथन गलत हो जाएगा। जैविक विविधता अभिसमय ये कानूनी रूप से बाध्यकारी है, न कि नहीं, ठीक है। और यह वर्ष उन्नीस सौ तिरानवे में लागू हुआ था। इसका सचिवालय मॉन्ट्रियल कनाडा में स्थित है। यह जैविक की रक्षा के लिए दिशा निर्देश निर्धारित करता है। ये सभी कथन सही हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी है? तो बताइए भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी कौन सी है? तो केटू गाडविन ऑस्टिन है, ठीक है। भारत की सबसे ऊंची पर्वत चोटी केटू गाडविन ऑस्टिन है। भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देता है? तो कौन सा अनुच्छेद है जो भारतीय राष्ट्रीय अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देता है? तो यह अनुच्छेद इक्यावन है, ठीक है। वहीं अनुच्छेद पचास की बात करें दोस्तों तो अनुच्छेद पचास में न्यायपालिका को कार्यपालिका से अलग करने के लिए कदम उठाया गया है। वहीं अनुच्छेद उनचास में इसमें राज्य की कलात्मक या ऐतिहासिक महत्व के प्रत्येक स्मारक या स्थान की रक्षा करना है, ठीक। वहीं अनुच्छेद 48 की बात करें तो अनुच्छेद 48 में कृषि और पशुपालन को संगठित करना है, ठीक है। अनुच्छेद 48 में कृषि और पशुपालन को संगठित करना है। और एक अनुच्छेद आप सभी इसे भी ध्यान रखिएगा, अनुच्छेद 48 ए को, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अनुच्छेद 48 ए के तहत पर्यावरण की रक्षा तथा वनों और वन जीवों की रक्षा करना है, ठीक है। ये सभी इंपॉर्टेंट अनुच्छेद थे, इसे ध्यान रखिएगा। चलिए अगला देखते हैं, प्रश्न संख्या 66 को, निम्नलिखित में से किस मुगल सम्राट ने बंगाल में अंग्रेजों को शुल्क मुक्त व्यापार की सुविधा प्रदान की थी? तो यह फर्रुख सियर ने, ठीक है, फर्रुख सियर के द्वारा बंगाल में अंग्रेजों को शुल्क मुफ्त व्यापार की सुविधा प्रदान की गई थी, ठीक है। आईयूसीएन की रेड लिस्ट के तहत नारकोंडम हार्नबिल को सूचीबद्ध किया गया है। तो आईयूसीएन के रेड लिस्ट के तहत नारकोंडम हार्नबिल को इसे सुभेद्य की स्थिति में सूचीबद्ध किया गया है, ठीक है।
68 नंबर प्रश्न की बात करें तो यहाँ पे सूची एक को सूची दो सुमेलित करना है। यहाँ द्वाब और उसके बीच के स्थिति को बताना है। बिष्ट द्वाब ये ब्यास और सतलज सतलज के बीच का द्वाब है, ठीक है। द्वाब का अर्थ होता है दोस्तों दो नदियों के बीच की भूमि की प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। द्वाब दो नदियों के बीच की भूमि का प्रतिनिधित्व करता है। तो बिष्ट द्वाब ये ब्यास और सतलज के बीच की स्थिति है, ठीक है। वहीं बारी द्वाब की बात करें तो ये ब्यास और रावी के बीच की स्थिति है। और रचना द्वाब ये जो है रावी और चिनाब के द्वाब, ठीक है। छाज ये चिनाब और सतलज झेलम हो जाएगा, ठीक है। इसका राइट ऑप्शन देखेंगे बी सही होगा। चलिए प्रश्न संख्या 69 देखते हैं। लाइकेन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? लाइकेन की बात किया जाए दोस्तों, लाइकेन एक प्रदूषक के संकेतक है, ठीक है। यह पौधा प्रदूषक के संकेतक होता है। ये यह प्रदूषक क्षेत्र में नहीं उगते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। जहाँ पे ज़्यादा प्रदूषण होता है वहाँ पे लाइकेन नहीं उगता है, ठीक है। और ये सहजीवी सहवास हैं, ये भी कथन सही है। लाइकेन एक सहजीवी सहवास है, इसका दोनों कथन सही, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। भारत में चिश्तिया सूफी सिलसिला स्थापित किया गया था, तो किसके द्वारा भारत में चिश्तिया सूफी सिलसिला स्थापित किया गया था? तो यह ख्वाजा मोइनुद्दीन के द्वारा, ठीक है। ख्वाजा मोइनुद्दीन के द्वारा भारत में चिश्तिया सूफी सिलसिला स्थापित किया गया था। चलिए प्रश्न संख्या 71 देखते हैं। डेयर टू ड्रीम प्रतियोगिता शुरू की गई थी, तो किसके द्वारा डेयर टू ड्रीम प्रतियोगिता शुरू की गई थी? किसके स्मृति में डेयर टू ड्रीम प्रतियोगिता शुरू की गई थी? तो ये एपीजे अब्दुल कलाम की स्मृति में, ठीक है, डेयर टू ड्रीम प्रतियोगिता शुरू की गई थी। निम्नलिखित में से कौन सी सतपुड़ा रेंज की चोटियां हैं? तो देखिए धूपगढ़, अमरकंटक, ये दोनों सतपुड़ा रेंज की चोटी हैं। इसका राइट ऑप्शन बी सही, ए सही हो जाएगा, कथन केवल एक और दो, ठीक है। धूपगढ़ की बात करें दोस्तों तो ये सतपुड़ा रेंज की सबसे ऊंची चोटी है, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या 73 देखते हैं। न्यूक्लियर की खोज किसने की, न्यूक्लियर की खोज किसने की थी? तो इसकी खोज किसने की थी? रॉबर्ट ब्राउन ने की थी, ठीक है। न्यूक्लियस की खोज रॉबर्ट ब्राउन ने ब्राउन ने की थी, ठीक। पाल वंश का संस्थापक कौन था? तो पाल वंश का संस्थापक गोपाल था, ठीक है। आइए प्रश्न संख्या 75 देखते हैं। निम्नलिखित में से किसे मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार मिला है? तो देखिए मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार अचंता शरत कमल को मिला है, ठीक है। अचंता शरत कमल ये टेबल टेनिस खिलाड़ी हैं, ठीक है, जिन्हें मेजर ध्यानचंद खेल रत्न पुरस्कार दिया गया है।
चिल्का झील के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? यह भारतीय उपमहाद्वीप की सबसे बड़ी लैगून जल की झील है, तो बिल्कुल सही है। चिल्का झील भारतीय उपमहाद्वीप की सबसे बड़ी लैगून जल की झील है। यह विश्व का सबसे बड़ा लैगून है, तो देखिए चिल्का झील विश्व का नहीं एशिया का सबसे बड़ा और विश्व का दूसरा सबसे बड़ा चिल्का झील है। ठीक है, एशिया का सबसे बड़ा, एशिया का सबसे बड़ा जबकि इसका विश्व का दूसरा सबसे बड़ा झील है, इसलिए ये दूसरा वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा, पहला सही है। इसका राइट ऑप्शन ए सही होगा, केवल कथन एक सही है। आइए अगला देखते हैं। वर्णकों के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? वर्णकों के संदर्भ में देखा जाए तो यह पशु कोशिका में प्लास्टिड में मौजूद होता है। वर्णकों के विषय में देखिए दोस्तों, पशु कोशिका में नहीं, ये केवल पादप कोशिकाओं में मौजूद होता है। ठीक है, पहला कथन गलत हो जाएगा। ल्यूकोप्लास्ट फूलों और फलों को रंग प्रदान करता है, तो ल्यूकोप्लास्ट नहीं, फूलों और फलों में रंग प्रदान करने का काम क्रोमोप्लास्ट का है। किसका काम है? तो क्रोमोप्लास्ट का, क्रोमोप्लास्ट का काम होता है फूलों और फलों को रंग प्रदान करना। इसका दोनों कथन गलत है, इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक, लाख बख्श के नाम से किसे जाना जाता था? तो लाख बख्श के नाम से कुतुबुद्दीन ऐबक को जाना जाता था। ठीक है, लाखों का दाता के रूप में कुतुबुद्दीन ऐबक को जाना जाता था। आइए 79 देखते हैं। 79 प्रश्न दिया गया है, मुद्रास्फीति से निपटने के लिए आरबीआई द्वारा उपयोग की जाने वाली सामान्य विधियों में से कौन सी है? तो देखिए, मुद्रास्फीति से निपटने के लिए आरबीआई द्वारा उपयोग की जाने वाली सामान्य विधियां के अंतर्गत बैंक दर नीति, विमुद्रीकरण, खुला बाजार परिचालन, उपयुक्त सभी, ये सभी विधियां मुद्रास्फीति से निपटने के लिए आरबीआई द्वारा उपयोग की जाती हैं। ठीक है, अंडमान और निकोबार द्वीप समूह अलग होते हैं, तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह ये 10 डिग्री चैनल द्वारा अर्थात 10 डिग्री चैनल द्वारा अलग होते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट प्रश्न देखते हैं। कोशिका सिद्धांत किसने प्रतिपादित किया था? तो कोशिका सिद्धांत की बात करें तो थियोडोर स्वान, मैथिया, मैथियास स्लाइडेन और रूडोल्फ विर्चो, उपयुक्त सभी, ये सभी लोगों ने कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन किया था। ठीक है, अगला है धूमेख स्तूप निम्नलिखित में से किस स्थान पर स्थित है? तो धूमेख स्तूप ये सारनाथ में स्थित है। सारनाथ वाराणसी शहर में धूमेख स्तूप है। ठीक है, सारनाथ कहाँ पड़ता है? तो वाराणसी शहर में। ठीक है, मुद्रास्फीति के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मुद्रास्फीति की बात करें दोस्तों तो देखिए बोटल नेक मुद्रास्फीति तब होती है जब आपूर्ति में भारी गिरावट आती है और मांग उसी स्तर पर रहती है। तो ये बिल्कुल सही है। मुद्रास्फीति के संदर्भ में देखेंगे तो बोटल नेक मुद्रास्फीति तब होती है जब आपूर्ति में भारी गिरावट आती है और मांग उसी स्तर पर रहती है। ठीक है, अगला है कि हेडलाइन मुद्रास्फीति तब होती है जब मांग में भारी गिरावट आती है और आपूर्ति उसी स्तर पर रहती है। ठीक है, देखिए हेडलाइन मुद्रास्फीति की बात करें तो हेडलाइन मुद्रास्फीति ये वस्तुओं की एक विस्तृत श्रृंखला की कीमतों में बदलाव को मापता है जिसमें मूल्य अस्थिर रहता है, जैसे खाद्य तेल होता है। ठीक है, इसके अंतर्गत आता है, न कि मांग में भारी गिरावट और आपूर्ति स्तर पर रहती है। ये दूसरा वाला कथन इसका गलत हो जाएगा, केवल कथन एक सही है, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आइए प्रश्न संख्या 84 देखते हैं। 84 नंबर प्रश्न दिया गया है, सूची एक को सूची दो सुमेलित करना है, यहाँ पे नदी और उसके स्रोत बताना है। गोदावरी नदी का उद्गम कहाँ पे है? तो नासिक के पास त्रयंबक पठार से गोदावरी नदी का उद्गम होता है। और कृष्णा नदी की बात करें दोस्तों तो ये महाराष्ट्र के महाबलेश्वर से इसका उद्गम होता है। कावेरी नदी ये पश्चिमी घाट ताल कावेरी से, ठीक है। और नर्मदा नदी की बात करें तो अमरकंटक से इसका उद्गम स्रोत है। ठीक है, इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। आइए प्रश्न संख्या एट्टी फोर देख, एट्टी फाइव देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन थैलोफाइटा से संबंधित नहीं है? जो थैलोफाइटा से संबंधित नहीं उसे बताना है। तो देखिए काई थैलोफाइटा से संबंधित नहीं है, जबकि स्पाइरोगाइरा, चारा और यूथ्रोक्स, यूलोथ्रिक्स ये सभी थैलोफाइटा से संबंधित हैं। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या 86 देखते हैं। अजंता की गुफाओं के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अजंता की गुफाओं के विषय में बात करें तो यह यूनेस्को का विश्व धरोहर स्थल है और इन गुफा इन गुफा चित्रों में फ्रेस्को कला तकनीक का प्रयोग देखा जा सकता है। इसका दोनों कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, प्रश्न संख्या 87 देखते हैं। यहाँ पे निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ जो सही सुमेलित नहीं है उसे बताना है। आइए देखते हैं। बेरोजगारी के प्रकार उसके परिभाषा को बताना है। घर्षण बेरोजगारी के कौन से परिभाषा होते हैं? तो घर्षण बेरोजगारी की बात करें दोस्तों, यह नौकरी या नौकरी से दूसरे में स्थानांतरित होने की अवधि के दौरान अस्थायी बेरोजगारी है। ठीक है, बिल्कुल सही है ये घर्षण बेरोजगारी। या नौकरी या नौकरी से दूसरे में स्थानांतरित होने की अवधि के दौरान एक अस्थायी बेरोजगारी है। ठीक है, प्रच्छन्न बेरोजगारी की बात करें तो किसी कार्य में लगे श्रमिकों की वांछित संख्या से अधिक, ये प्रच्छन्न बेरोजगारी के अंतर्गत आता है। इसे कृषि, कृषि उत्पादन से संबंधित समझ सकते हैं, जहाँ पे कृषि में उत्पादन उतना ही होता है जबकि उसमें श्रमिक कितने भी ज़्यादा लगा दीजिए, तो ये प्रच्छन्न बेरोजगारी के अंतर्गत आता है कृषि के। ठीक है, और चक्रीय बेरोजगारी, ये व्यापक चक्र में विभिन्न चरणों के दौरान रोजगार के अनुपात में परिवर्तन, ये चक्रीय बेरोजगारी के अंतर्गत आता है। ये सभी सही सुमेलित हैं। वहीं खुली बेरोजगारी, ये ऐसी स्थिति जहां एक कार्यकर्ता द्वारा योगदान प्रदर्शन करने के लिए उसकी क्षमता से कम हो, तो यह खुली बेरोजगारी के अंतर्गत नहीं आता है। खुली बेरोजगारी की बात करें तो लोगों को कम तब आ, काम तब नहीं मिलता जब वे ऐसा करने में सक्षम होते हैं और ऐसा करने को तैयार भी होते हैं। बेरोजगारी की ऐसी स्थिति में स्थिति बड़े शहरों में साफ देखी जा सकती है। ठीक है, ये खुली बेरोजगारी, इसमें पूछा है कौन सही सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या 88 देखते हैं। 88 नंबर प्रश्न दिया गया है कि तत्कालीन योजना आयोग द्वारा भारत को कितने कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है? तो भारत को कुल 15 जलवायु कृषि क्षेत्रों में, जलवायु भारत को 15 कृषि जलवायु क्षेत्रों में बांटा गया है। किसके द्वारा? तो योजना आयोग के द्वारा। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। एक, एक ही विलायक में घुलने वाले मिश्रण के घटकों को अलग करने के लिए उपयोग की जाने वाली तकनीक कहलाती है। तो क्या कहलाती है? तो ये क्रोमेटोग्राफी कहलाती है। ठीक है, एक ही विलायक में घुलने वाले मिश्रण के घटकों को अलग करने के लिए उपयोग की जाने वाली तकनीक को क्रोमेटोग्राफी, क्रोमेटोग्राफी कहलाती है। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या 90 देखते हैं। सूची एक को सूची दो सुमेलित करना है। यहाँ ऐतिहासिक स्थल और उसके स्थिति को बताना है। विरूपाक्ष मंदिर की बात करें तो यह हम्पी में स्थित है। वहीं बृहदीश्वर मंदिर ये तंजावुर में स्थित है। कंदरिया महादेव मंदिर ये खजुराहो में स्थित है और पालीताना मंदिर ये भावनगर में स्थित है। इसके क्रम को देखेंगे तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या 91 देखते हैं। निम्नलिखित, माफ करिएगा, यहाँ पे भारत की संचित निधि के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। भारत के संचित निधि के बारे में देखा जाए दोस्तों तो इस कोष को, इस कोष का गठन भारत के संविधान के अनुच्छेद 280 के तहत किया गया था। तो देखिए, भारत के संचित निधि कोष का गठन संविधान के अनुच्छेद दो सौ छियासठ एक के तहत किया गया था। दो सौ छियासठ एक के तहत किया गया था, 280 के तहत नहीं, इसलिए पहला कथन इसका गलत हो जाएगा। वहीं असाधारण मदों को छोड़कर सरकार द्वारा प्राप्त राजस्व और उसके द्वारा किए गए व्यय संचित निधि का हिस्सा है, तो ये बिल्कुल सही है। वहीं तीसरा कथन है कि इसमें किसी भी राशि की निकासी के लिए संसदीय अनुज्ञा की आवश्यकता नहीं होती है, तो ये कथन गलत हो जाएगा। देखिए, संचित निधि से किसी भी राशि की निकासी के लिए संसदीय अनुज्ञा की आवश्यकता होती है। ठीक है, ये संसद की अनुमति के बिना संचित निधि से कोई राशि आहरित नहीं की जा सकती, निकाली नहीं जा सकती है। ठीक है, इसलिए तीसरा कथन गलत हो जाएगा। सरकार का समस्त व्यय भारत की संचित निधि से किया जाता है, तो ये बिल्कुल सही है। ठीक है, तो इसमें सही कूट का प्रयोग करना है, तो दूसरा और चौथा कथन सही है, तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। ठीक है, भारत की संचित निधि अनुच्छेद दो सौ छाछठ एक के तहत है और ये भारत का समस्त व्यय भारत की संचित निधि से किया जाता है, इसे ध्यान रखिएगा, ठीक है। और संचित निधि से जो भी राशि निकाली जाती है वे संसद की अनुमति के द्वारा ही निकाली जा सकती है, ठीक। आइए अगला देखते हैं प्रश्न संख्या 92 को। 92 नंबर प्रश्न दिया गया है कि निम्नलिखित में से किस मिट्टी को ऊसर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? तो किस मिट्टी को ऊसर मिट्टी के नाम से जाना जाता है? लवणी मिट्टी को, ठीक है, लवणी मिट्टी को ऊसर मिट्टी के नाम से जाना जाता है। इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? तो ये आप सभी जानते होंगे, इलेक्ट्रॉन की खोज जे जे थॉम्सन ने की थी। आइए प्रश्न संख्या 84 देखते हैं। एलोरा की गुफाएं और चट्टानों को काटकर बनाए गए मंदिर प्रतिनिधित्व करते हैं। तो किसे प्रतिनिधित्व करते हैं? ये हिंदू, जैन और बौद्ध को, ठीक है। ये तीनों धर्मों को एलोरा की गुफाएं और चट्टानों को काटकर बनाए गए मंदिर प्रतिनिधित्व, ये तीनों धर्मों को प्रतिनिधित्व करते हैं। यहाँ पे हिंदू, जैन और बौद्ध तीनों मंदिरें एलोरा की गुफाएं में उपस्थित हैं, ठीक है। निम्नलिखित में से किस कराधान प्रणाली में किसी व्यक्ति की आय पर ध्यान दिए बिना कराधान की दर तय की जाती है? तो इसमें देखिए अनुपातिक कर। अनुपातिक कर कैसा कर है? तो यह एक ऐसा कर है जहां किसी व्यक्ति की आय पर ध्यान दिए बिना कराधान की दर तय की जाती है, ठीक है। चलिए, गोदना टैटू बनवाना निम्नलिखित में से किस जनजाति का अभिन्न अंग है? तो ये बैगा जनजातियों का है, ठीक है। बैगा जनजाति वे मुख्य रूप से छत्तीसगढ़, झारखंड, बिहार, उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और मध्य प्रदेश के साथ साथ उत्तर प्रदेश में रहते हैं, ठीक है। बैगा जनजातियों का, बैगा जनजाति गोदना और टैटू बनवाना, इसका ये जनजातियाँ ये सब करती हैं, ठीक है। गोदना और टैटू बनवाना इसका बैगा जनजाति का मुख्य अंग है, ठीक है, अभिन्न अंग है। आइए अगला देखते हैं। अम्ल के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? अम्ल की बात किया जाए तो यह नीले लिटमस पत्र को लाल रंग में परिवर्तित कर देता है, तो ये बिल्कुल सही है। यह एक प्रोटॉन डायनेट डोनेट कर सकता है, यह एक प्रोटॉन डोनेट कर सकता है, तो ये भी कथन सही है, ठीक है। अम्ल एक प्रोटॉन डोनेट कर सकता है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। कथन एक दो दोनों सही है। अशोक के निम्नलिखित में से किस अभिलेख में कलिंग पर विजय का उल्लेख है? तो अशोक के किस अभिलेख में कलिंग पर विजय का उल्लेख है? तो अशोक के शिलालेख तेरहवें तेरहवें शिलालेख में कलिंग पर विजय का उल्लेख है, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या 99 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है? अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण जो नहीं है उसे बताना है। देखिए वंशानुक्रम कर ये अप्रत्यक्ष कर का उदाहरण नहीं है, जबकि केंद्रीय उत्पाद शुल्क, बिक्री कर और सीमा शुल्क ये सभी अप्रत्यक्ष कर के उदाहरण है। आइए अगला देखते हैं। सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम निम्नलिखित में से किस वर्ष में शुरू किया गया था? तो सूखा प्रवण क्षेत्र कार्यक्रम ये वर्ष 1973 में ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा शुरू किया गया था, ठीक है।
चलिए प्रश्न संख्या 101 देखते हैं। वह हाइड्रोकार्बन जहां सभी कार्बन परमाणुओं के बीच एकल बंधन होता है के रूप में जाना जाता है। तो किसके रूप में जाना जाता है? ये संतृप्त के रूप में जाना जाता है। ठीक है, कार्बन परमाणुओं के बीच एकल बंध होता है। कौन से हाइड्रोकार्बन? वह हाइड्रोकार्बन जहां सभी कार्बन परमाणुओं के बीच एकल बंध होता है, इसे संतृप्त कार्बन के रूप में जाना जाता है। ठीक, मंदिर वस्तुओं वास्तुकला की नागर शैली के बारे में निम्नलिखित कथनों पर विचार करिए। मंदिर वास्तुकला की नागर शैली की बात करें तो गर्भ गृह हमेशा सबसे ऊंची मीनार के ठीक नीचे स्थित होता है, ये बिल्कुल सही है। ओडिशा शैली, खजुराहो शैली और सोलंकी शैली इसके तहत विकसित हुई है, तो ये भी कथन सही है। इसमें मंदिर परिसर में तालाबों की उपस्थिति शामिल है। तो देखिए नागर शैली में मंदिर परिसर में तालाबों की उपस्थिति का अभाव देखा गया है। ठीक है, यहाँ उपस्थित नहीं, शामिल नहीं था। ठीक है, यहाँ अभाव था, तालाबों का अभाव था, इसलिए तीसरा कथन गलत हो जाएगा। यह शैली प्रायद्वीपीय क्षेत्र में प्रमुख थी। तो देखिए नागर शैली ये उत्तर और मध्य भारत में प्रमुख थी, लेकिन प्रायद्वीपीय भारत में नहीं थी। ठीक है, इसलिए चौथा भी कथन गलत हो जाएगा। इसका राइट ऑप्शन कथन एक और दो सही है, ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या 103 देखते हैं। राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? राजकोषीय उत्तरदायित्व और बजट प्रबंधन अधिनियम की बात करें तो इसका उद्देश्य वित्तीय अनुशासन को संस्थागत बनाना, भारत के राजकोषीय घाटे को कम करना है, तो ये बिल्कुल सही है। एन के सिंह समिति का गठन एफ आर बी एम अधिनियम के कार्यान्वयन की समीक्षा के लिए किया गया था, तो ये भी कथन सही है। इसका दोनों कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। आइए प्रश्न संख्या 104 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी नदी कैलाश श्रेणी के चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से उत्पन्न होती है? तो यह ब्रह्मपुत्र नदी है। ब्रह्मपुत्र नदी कैलाश श्रेणी के चेमा युंगडुंग ग्लेशियर से उत्पन्न होती है। नेक्स्ट देखते हैं प्रश्न संख्या 105 को। 105 नंबर प्रश्न दिया गया है कि रबर के वल्कनीकरण के संदर्भ में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? रबड़ के वल्कनीकरण की बात करें तो यह प्राकृतिक रबड़ यह प्राकृतिक रबड़ को गर्म करते समय सल्फर को त्वरक के रूप में उपयोग करता है, तो ये बिल्कुल सही है। यह प्राकृतिक रबर को मजबूत और लोचर बनाता प्रदान करता है, लोच प्रदान करता है, तो ये भी कथन सही है। ठीक है, इसका दोनों कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन भी सही होगा। कालीघाट चित्रकला निम्नलिखित में से किस राज्य में लोकप्रिय है? तो कालीघाट चित्रकला ये पश्चिम बंगाल पश्चिम बंगाल में लोकप्रिय है। ठीक है, गैर निष्पादन संपत्ति, आइए इसे देखते हैं। गैर निष्पादन संपत्ति के संदर्भ में सही कथन देखना है। आरबीआई एनपीए अर्थात नॉन परफॉर्मेंस असेसमेंट को किसी भी अग्रिम या ऋण के रूप में परिभाषित करता है जो 90 दिनों से अधिक के लिए अतिदेय है। तो बिल्कुल सही है, इसका पहला कथन सही हो जाएगा। वही दूसरा कथन है कि एक संपत्ति को एक सब स्टैंडर्ड एसेट्स के रूप में वर्गीकृत किया जाता है यदि वह 12 महीनों से कम या उसके बराबर की अवधि के लिए एनपीए के रूप में रखती रहती है। ठीक है, तो इसका दोनों कथन सही है, इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सही सुमेलित नहीं है? यहाँ पे जो सही सुमेलित नहीं है उसे बताना है। यहाँ पे राज्य और तेल उत्पादक क्षेत्र यहाँ बताना है। असम के तेल उत्पादक क्षेत्र की बात करें तो असम का नरह नहरकटिया ये असम का तेल उत्पादक क्षेत्र है। गुजरात का अंकलेश्वर ये भी सही है। महाराष्ट्र का मेहसारा, देखिए मेहसारा महाराष्ट्र का नहीं है, ये गुजरात का है। ठीक है, मेहसारा गुजरात का है, जबकि महाराष्ट्र का मुंबई हाई है। ठीक है, इसका सी वाला ऑप्शन गलत हो जाएगा। राजस्थान का बाड़ बाड़मेर ये राजस्थान का तेल शोध कारखाना है। तो इसमें पूछा है कौन सुमेलित नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ठीक है, महाराष्ट्र का तेल शोधन कारखाना, तेल उत्पादन क्षेत्र की बात करें तो मुंबई हाई है, जबकि मेहसाणा मेहसाणा ये राजस्थान गुजरात का है। ठीक है, और असम का देखिए कुछ तेल उत्पादक क्षेत्र हैं जो बहुत प्रसिद्ध हैं, जैसे डिगबोई, मोरन, नक नहरकटिया, ये सभी असम में पाए जाते हैं, असम के तेल उत्पादन क्षेत्र हैं। ठीक है, अंकलेश्वर गुजरात के हैं, महाराष्ट्र के मुंबई हाई हैं और बाड़मेर ये राजस्थान के हैं। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या एक सौ नौ देख, नौ देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा अपकेंद्रीकरण का उदाहरण है? अपकेंद्रीकरण का उदाहरण देखेंगे तो क्रीम निकालना, घुमाव या मोड़ पर चल, कार चलाना और वॉशिंग मशीन, उपयुक्त सभी अपकेंद्रीकरण का उदाहरण है। ठीक, चलिए 110 नंबर प्रश्न देखते हैं। निम्नलिखित में से किस जानवर को सिंधु घाटी सभ्यता की पशुपति मोहर पर चित्रित नहीं किया गया है? तो किस जानवर को पशुपति मोहर पर नहीं चित्रित किया गया है? तो देखिए इसमें ऊंट को, ऊंट को सिंधु घाटी सभ्यता की पशुपति मोहर पर चित्रित नहीं किया गया है, जबकि हाथी, गैडा और भैंस को किया गया है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा मौद्रिक नीति का प्रत्यक्ष साधन है? तो मौद्रिक नीति के प्रत्यक्ष साधन की बात करें तो पुनर्वित्त की सुविधा, पुनर्वित्त की सुविधा यह मौद्रिक नीति की प्रत्यक्ष साधन है, जबकि रेपो रेट और सीमांत अस्थायी सुविधा और खुला बाजार परिचालन ये सभी अप्रत्यक्ष, अप्रत्यक्ष साधन है। ठीक है, यहाँ पूछ रहा है मौद्रिक नीति का प्रत्यक्ष साधन, तो ये पुनर्वित्त की सुविधा और इसके साथ C R R, S L R, ये सभी मौद्रिक नीति के प्रत्यक्ष साधन हैं, जबकि रेपो रेट, रेपो दर, सीमांत अस्थायी सुविधा और खुला बाजार परिचालन, ये सभी मौद्रिक नीति के अप्रत्यक्ष साधन हैं। शाह ए बेखबर के नाम से किसे जाना जाता है? तो शाह ए बेखबर के नाम से बहादुर शाह प्रथम को जाना जाता है। बहादुर शाह प्रथम का शासनकाल 1707 से 1712 तक था। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या 113 देखते हैं। किसी द्रव का वह गुण जिसके कारण वह अपनी विभिन्न परतों के बीच आपेक्षिक गति का विरोध करता है क्या कहलाता है? तो यह श्यानता कहलाता है। ठीक है, किसी द्रव का वह गुण जिसके कारण वह अपनी विभिन्न परतों के बीच आपेक्षिक गति का विरोध करता है वह श्यानता कहलाता है। ठीक है, आइए अगला प्रश्न देखते हैं। खजुराहो के मंदिर के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? मंदिर की केवल बाहरी दीवारों को जटिल नक्काशी से सजाया गया है। तो देखिए, खजुराहो मंदिर की बात करें दोस्तों तो मंदिर की आंतरिक और बाहरी दोनों दीवारों को जटिल नक्काशी से सजाया गया है, इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। मंदिरों की दीवारों पर कामुक मूर्तियां देखी गई हैं, तो यह बिल्कुल सही है। इसका राइट ऑप्शन सी सही होगा, केवल कथन दो सही है। वर्तमान में नगद आरक्षित अनुपात अर्थात सी आर आर दर क्या है? तो वर्तमान में सी आर आर दर चार दशमलव पाँच प्रतिशत है। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या 116 देखते हैं। मराठों के राजस्व प्रशासन के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला कथन दिया गया है, चौथ गैर मराठों क्षेत्रों द्वारा भुगतान किए जाने वाले मानक का एक चौथाई कर था, तो यह बिल्कुल सही है। सरदेशमुखी मराठा प्रदेशों के बाहर के क्षेत्रों द्वारा पंद्रह प्रतिशत अतिरिक्त उद्ग्रहण का भुगतान किया जाने वाला कर था। तो देखिए, सरदेशमुखी पंद्रह प्रतिशत नहीं दस प्रतिशत था। कितना था? तो दस प्रतिशत था, पंद्रह प्रतिशत नहीं था, इसलिए दूसरा कथन गलत हो जाएगा, इसका केवल कथन एक सही है। ठीक है, अगला देखते हैं डीडीटी। डीडीटी अर्थात डाइक्लोरो डाइफेनाइल ट्राइक्लोरो इथेन एक प्रकार का है, तो एक प्रकार का है, ये कीटनाशक का एक प्रकार है। ठीक है, डीडीटी कीटनाशक है। ठीक है, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा, कीटनाशक। तो डीडीटी क्या था? डीडीटी एक प्रकार का कीटनाशक था। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या 118 देखते हैं। सूची एक को सूची दो से सुमेलित करना है। यहाँ स्मारक और उसके द्वारा निर्मित देखना है। अमीदा मस्जिद किसके द्वारा निर्मित किया गया था? किसके द्वारा निर्मित कराया गया था अमीदा मस्जिद? तो सिकंदर शाह के द्वारा। ठीक है, वहीं इतिमाद दौला का मकबरा ये नूरजहां के द्वारा। ढाई दिन का झोपड़ा की बात करें तो ढाई दिन का झोपड़ा ये कुतुबुद्दीन ऐबक के द्वारा। अलाई दरवाज़ा अलाउद्दीन के द्वारा। ठीक, इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा।
चलिए प्रश्न संख्या 119 देखते हैं। निम्नलिखित में से किस वर्ष में बाजार स्थिरीकरण योजना शुरू की गई थी? तो वर्ष 2004 में, वर्ष 2004 में बाजार स्थिरीकरण योजना शुरू की गई थी। सैयद बंधुओं के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। वे हिंदुस्तानी पार्टी के नेता थे, तो सैयद बंधुए वे हिंदुस्तानी पार्टी के नेता थे, तो बिल्कुल सही है। उन्होंने फर्रुख सियर को अंधा कर दिया, अपदस्थ कर दिया और उनकी हत्या कर दी, ये भी कथन सही है। उन्होंने हिंदुओं के प्रति असहिष्णुता नीति का पालन किया था, तो देखिए सैयद बंधुओं ने हिंदुओं के प्रति सहिष्णुता धार्मिक नीति का पालन किया था और उन्हें हिंदुओं को उच्च पद प्रदान किया था, इसलिए तीसरा कथन गलत हो जाएगा। उनका मराठों से संघर्ष चल रहा था, तो देखिए सैयद बंधुएं मराठा, मराठों ने सैयद बंधुओं का साथ दिया और छत्रपति शिवाजी मुगल बादशाह के सहायक बने रहे, बन गए थे, ठीक है। तो ये चौथा भी कथन इसका गलत हो जाएगा। तो इसमें देखा जाए तो कथन एक और दो सही है, ठीक है, इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। चलिए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन से अवतल दर्पण के उपयोग हैं? तो अवतल दर्पण के उपयोग की बात किया जाए तो दंत चिकित्सकों द्वारा दांत के जांच में प्रकाश, प्रकाश केंद्रित करने के लिए इसका उपयोग किया जाता है। अवतल दर्पण का उपयोग दंत चिकित्सकों द्वारा दांत के जांच में प्रकाश केंद्रित करने के लिए किया जाता है। उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी है, तो उत्तर प्रदेश का राजकीय पक्षी सारस क्रौंच क्रेंच है, ठीक है। सारस ये क्रेंच ये उत्तर प्रदेश की राजकीय पक्षी है। एक जिला एक आर्द्रभूमि निम्नलिखित में से किस राज्य द्वारा शुरू की गई है? यह एक जिला एक आर्द्रभूमि ये उत्तर प्रदेश के द्वारा शुरू किया गया है। बंगाल के निम्नलिखित शासकों पर विचार कीजिए, उन्हें कालानुक्रम व्यवस्थित कीजिए। खान मुर्शिद कुली खां की बात करें तो मुर्शिद कुली खान 1717 में, और मीर जाफर की बात करें तो मीर जाफर का काल सत्रह सौ सत्तावन में, और अली वर्दी खान 1740 में, मीर कासिम 1760 में, ठीक है। इनके शासनकाल को देखेंगे तो मुर्शिद कुली खान 1717, मीर जाफर सत्रह सौ सत्तावन और अली वर्दी खान 1740 और मीर कासिम 1760। इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं। 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति वाली तरंगों को कहा जाता है। 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति वाली तरंगों को क्या कहा जाता है? तो इंफ्रासोनिक कहा जाता है, ठीक है। 20 हर्ट्ज से कम आवृत्ति वाले तरंगों को इंफ्रासोनिक कहते हैं। वहीं पराश्रव्य की बात करें तो पराश्रव्य तरंगे 20 हर्ट्ज से अधिक आवृत्ति वाले तरंगों को कहा जाता है और श्रव्य तरंगे ये बीस हज़ार से बीस हर्ट्ज से बीस हज़ार हर्ट्ज की आवृत्ति वाले तरंगों को कहा जाता है, ठीक। चलिए अगला देखते हैं। अयोध्या का राम मंदिर किस नदी के तट पर बन रहा है? तो अयोध्या का राम मंदिर यह सरयू नदी के तट पर बन रहा है।
चलिए प्रश्न संख्या एक सौ सत्ताईस देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी रिपोर्ट विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा प्रकाशित की जाती है? तो देखिए इसमें वर्ल्ड विजन रिपोर्ट, परिवेशी वायु प्रदूषण रिपोर्ट, विश्व श्रवण रिपोर्ट, ये सभी विश्व स्वास्थ्य संगठन के द्वारा प्रकाशित की जाती है। इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा। देखिए वर्ल्ड ड्रग रिपोर्ट ये विश्व स्वास्थ्य संगठन द्वारा नहीं प्रकाशित किया जाता है, ठीक है, इसे ध्यान रखिएगा। विश्व स्वास्थ्य संगठन की बात करें दोस्तों तो इसकी स्थापना 1948 में की गई थी और इसके मुख्यालय की बात करें तो इसका मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में स्थित है, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। यहाँ सूची एक को सूची दो सुमेलित करना है। यहाँ पे संथाल विद्रोह और उसके वर्ष को बताना है। आइए देखते हैं। संस्था संथाल विद्रोह किस वर्ष हुआ था? ये 1855 में, भील 1817 में, मुंडा विद्रोह अठारह सौ निन्यानवे में और बस्तर विद्रोह 1910 में। ये सभी सुमेलित हैं तो इसका क्रम देखेंगे तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। कथन, ठीक है, ये सभी सुमेलित हैं तो इसका सभी क्रम, इसका राइट ऑप्शन सी सही है, ठीक है। चलिए, आल्प्स पर्वत श्रृंखला निम्नलिखित में से किस देश का हिस्सा नहीं है? आल्प्स पर्वत श्रृंखला किस देश का हिस्सा नहीं है? तो ये स्पेन का हिस्सा नहीं है, जबकि इटली, जर्मनी और अल्बानिया आल्प्स पर्वत श्रृंखला का हिस्सा है, ठीक है। उत्तर प्रदेश के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? आइए देखते हैं उत्तर प्रदेश के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है। पहला कथन दिया गया है कि यह भारत का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य है, तो यह बिल्कुल सही है। वहीं दूसरा कथन है उत्तर प्रदेश दिवस 24 जुलाई को मनाया जाता है, तो उत्तर प्रदेश दिवस 24 जुलाई को नहीं 24 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक है, इसलिए दूसरा कथन गलत हो जाएगा। वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार इसका लिंगानुपात 912 है, तो यह बिल्कुल सही है। क्षेत्रफल की दृष्टि से लखीमपुर खीरी राज्य का सबसे बड़ा जिला है, यह भी कथन सही है। इसमें पूछा है कौन सा सही नहीं है, तो इसका राइट ऑप्शन बी सही हो जाएगा, ठीक है। उत्तर प्रदेश का दिवस 24 जुलाई को नहीं 24 जनवरी को मनाया जाता है, ठीक। चलिए अगला देखते हैं। गोरखपुर की निम्नलिखित में से कौन सी नगर पंचायत अब चौरी चौरा के नाम से जानी जाएगी? तो कौन सा नगर पंचायत है जो चौरी चौरा के नाम से जानी जाएगी? तो ये मुंडेरा बाजार, ठीक है, गोरखपुर के मुंडेरा बाजार नगर पंचायत अब चौरी चौरा के नाम से जानी जाएगी। अगला देखते हैं, गाइदिन्ल्यू के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? गाइदिन्ल्यू की बात किया जाए तो उन्हें महात्मा गांधी द्वारा रानी की उपाधि दी गई थी, तो उन्हें महात्मा गांधी के द्वारा नहीं जवाहरलाल नेहरू के द्वारा रानी की उपाधि दी गई थी, तो ये पहला कथन गलत हो जाएगा। और दूसरा कथन है उसने हेर हेरका संप्रदाय की शिक्षाओं शिक्षाओं का प्रचार किया था, तो यह बिल्कुल सही है। तो इसमें इसके राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा, केवल कथन दो सही है। गाइदिन्ल्यू को रानी की उपाधि जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था, न कि महात्मा गांधी के द्वारा, ठीक। चलिए अगला देखते हैं। सूची एक को सूची दो सम्मिलित करना है। यहाँ पे महासागरीय गर्त और उसके महासागर को बताना है। मनीला महासागरीय गर्त की बात किया जाए तो मनीला महासागरीय गर्त ये प्रशांत महासागर में स्थित है। मलय ये आर्कटिक में। और सैंडविच की बात करें, सैंडविच अंटार्कटिका में स्थित है। और जावा ये हिंद महासागर का महासागरीय गर्त है। ठीक, इसके क्रम को देखेंगे तो इसका राइट ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आइए अगला देखते हैं। निम्नलिखित में से किस जिले में महात्मा बुद्ध कृषि एवं तकनीक विश्वविद्यालय की स्थापना की जाएगी? तो देखिए, महात्मा बुद्ध कृषि एवं तकनीक विश्वविद्यालय की स्थापना कुशीनगर में की जाएगी। ठीक है, उत्तर प्रदेश सरकार निम्नलिखित में से किस स्थान पर ग्रीनफील्ड टाउनशिप स्थापित करने जा रही है? तो अयोध्या में। उत्तर प्रदेश सरकार अयोध्या में ग्रीनफील्ड टाउनशिप स्थापित करने जा रही है। ठीक है, निम्नलिखित में से किसने 1857 पुस्तक लिखी है? तो यह एस एन सेन के द्वारा, 1857 एस एन सेन के द्वारा लिखी गई है। सूची एक को सूची दो सुमेलित करिए। यहाँ पे ज्वालामुखी और देश को बताना है कौन सा ज्वालामुखी किस देश में स्थित है। तो आइए देखते हैं। फ्यूगा, फ्यूगो ज्वालामुखी ये ग्वाटेमाला में स्थित है। अनक क्राकाटाओ यह इंडोनेशिया का है। मोनालोआ हवाई द्वीप का है और सिवलूच ये रूस का ज्वालामुखी है। ठीक है, इसका क्रम देखेंगे तो इसका राइट ऑप्शन ए सही हो जाएगा। आइए प्रश्न संख्या 138 देखते हैं। कतरनी चावल एक सेरेमोनियल चावल है जिसकी खेती निम्नलिखित में से किस राज्य में की जाती है? तो कतरनी चावल की खेती ये बिहार राज्य में की जाती है। ठीक है, दिसंबर 2022 में भारत सरकार ने सशस्त्र बलों के लिए एक अत्याधुनिक मल्टी स्पेशलिटी कमांड अस्पताल के निर्माण को मंजूरी दी है। तो कहाँ पे इस अस्पताल के निर्माण की मंजूरी दी गई है? तो लखनऊ में। ठीक है, भारत सरकार ने सशस्त्र बलों के लिए एक अत्याधुनिक, एक आधुनिक मल्टी स्पेशलिटी कमांड अस्पताल निर्माण करने की मंजूरी लखनऊ में दी है। सूची एक को सूची दो सुमेलित करना है। यहाँ पे संगठन और उसके संस्थापक बताना है। बंग भाषा प्रकाशिक, प्रकाशिका सभा, इसके संस्थापक कौन थे? तो राजा राममोहन राय थे। ठीक है, बंग भाषा प्रकाशिका सभा के संस्थापक राजा राममोहन राय थे। पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक कौन थे? तो पूना सार्वजनिक सभा के संस्थापक महादेव गोविंद रानाडे थे। और इंडियन लीग, इसके संस्थापक शिशिर कुमार घोष थे। वहीं पे एशिया इंडियन एसोसिएशन के संस्थापक सुरेंद्र नाथ बनर्जी थे। इनके क्रम को देखेंगे दोस्तों तो इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं। चिनूक वायु के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? चिनूक वायु की बात किया जाए तो यह उत्तरी अमेरिका की ठंडी वायु है। तो देखिए चिनूक वायु ये उत्तरी अमेरिका और कनाडा में चलती हैं। ये गर्म और शुष्क हवा है, न कि ठंडी। ठीक है, इसलिए पहला कथन गलत हो जाएगा। यह कृषि के लिए लाभकारी होते हैं, तो ये बिल्कुल सही है। चिनूक वायु अमेरिका और कनाडा में चलने वाली एक गर्म और शुष्क हवा है जो कृषि के लिए लाभदायक है। इसका राइट ऑप्शन सी सही हो, केवल कथन दो सही होगा। आइए प्रश्न संख्या 142 देखते हैं। उत्तर प्रदेश के बजट 2023-24 के तहत कितने नए मेडिकल कॉलेज बनाए जाएंगे? तो उत्तर प्रदेश में कुल 14 नए मेडिकल कॉलेज बनाए जाएंगे। ठीक है, झांसी के राष्ट्रीय आयुर्वेद वृक्षायु वृक्षायुर्वेद अनुसंधान संस्थान का नाम बदलकर किस वर्ष केंद्रीय आयुर्वेद अनुसंधान संस्थान कर दिया गया? तो इसका नाम वर्ष 2020 में बदलकर केंद्रीय आयुर्वेद अनुसंधान संस्थान कर दिया गया है। निम्नलिखित में से किसने फ्रांसीसी की सहायता से सेना में प्रशिक्षण के पश्चिमी तरीकों की शुरुआत की थी? तो यह हैदर अली ने की थी। ठीक है, फ्रांसीसी की सहायता से सेना में प्रशिक्षण के पश्चिमी तरीकों की शुरुआत हैदर अली ने की थी। आइए प्रश्न संख्या 145 देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा देश विक्टोरिया झील के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता है? देखिए, विक्टोरिया झील के साथ इसमें कौन सा देश है जो अपनी सीमा साझा नहीं करता है? तो यह इथोपिया है। ठीक है, इथोपिया विक्टोरिया झील से सीमा साझा नहीं करता है, जबकि युगांडा, तंजानिया और केन्या ये सभी साझा करते हैं अपनी सीमा। चलिए अगला देखते हैं। उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 का अनुमानित राजकोषीय घाटा कितना है? तो उत्तर प्रदेश बजट 2023-24 का अनुमानित राजकोषीय घाटा तीन दशमलव चार आठ प्रतिशत है। ठीक है, चलिए प्रश्न संख्या एक सौ सैंतालीस देखते हैं। भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख समिति का तिरसठवां सत्र आयोजित किया गया था। तो देखिए, भारतीय ऐतिहासिक अभिलेख समिति का तिरसठवां सत्र यह उत्तर प्रदेश के लखनऊ में, कहाँ पे? तो लखनऊ में इसका आयोजन किया गया था, इसलिए इसका राइट ऑप्शन डी सही हो जाएगा, उपयुक्त में से कोई नहीं। ठीक है, आइए अगला देखते हैं। नीचे दो वक्तव्य दिए गए हैं, एक अभिकथन और दूसरा कारण। इसमें बताना है कौन सा सही है। कथन दिया, अभिकथन दिया गया है कि बिरहा लोकगीत मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र से जुड़ा हुआ है, तो बिल्कुल सही है। बिरहा लोकगीत मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र से जुड़ा है। कारण है कि यह तब गाया जाता है जब किसी परिवार में पुत्र का जन्म होता है, तो यह गलत हो जाएगा कारण। देखिए, बिरहा लोकगीत यह यह लोकगीत अपने पतियों से बिछड़ी विलाप करती पत्नियों की उदास मनोदशा को दर्शाता है। ठीक है, न कि किसी परिवार में पुत्र का जन्म जन्म के दौरान यह गीत गाया जाता है, इसलिए कारण इसका गलत है, कथन सही है। इसका राइट ऑप्शन भी सही हो जाएगा। ठीक है, आइए प्रश्न संख्या एक सौ उनचास देखते हैं।
सिम्पसन मरुस्थल निम्नलिखित में से किस देश में स्थित है? तो सिम्पसन मरुस्थल ये ऑस्ट्रेलिया में स्थित है, ठीक है। निम्नलिखित में से कांग्रेस के किस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया था? तो किस अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया था? तो ये बारहवां अधिवेशन, बारहवें अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रीय गीत गाया गया था। बारहवां अधिवेशन कहाँ पे आयोजित किया गया था? तो कलकत्ता में। कब आयोजित किया गया था? तो अट्ठारह सौ छियानवे में। इसकी अध्यक्षता किसने की थी? तो इसकी अध्यक्षता रहीमतुल्ला सयानी ने की थी, ठीक है। चलिए, तो इसी प्रश्न के साथ दोस्तों हम लोगों ने टेस्ट सीरीज नंबर बारह को कंप्लीट कर लिया है। आप सभी को यह वीडियो कैसा लगा, आप सभी अपनी प्रतिक्रिया कमेंट बॉक्स में दे सकते हैं। साथ ही में दोस्तों वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कर दीजिएगा और चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों।